नमस्कार मैं हूँ विनोद लांबा आप देख रहे हैं इनकबर हरियाना का वो शो जिसका नाम है दावेदार और दावेदार इस लिहाद से की 2024 के लिए टिकेट की रेस शुरू हो चुकी है तो आम जनता के साथ साथ जो टिकेट लेने के इच्छुक लोग हैं नेता हैं वो जो इतिहास है दो बार से भाजपा जीती रही है विपल गोयल जीते थे विपल गोयल के बाद मौजूदा विदायक 2019 में नरेंदर गुपता जीते हैं नरेंदर गुपता विपल गोयल से पहले 2009 का चुनाव था वहाँ बलजीत कौशिक ने बाजी मारी थी तो कॉंग्रेस क चिकिट की दावेदारी की अगर बात करें तो कॉंग्रेस की तरफ से लखन सिंगला ने पिछला चुनाव लड़ा था कम मार्जन से चुनाव जरूर हा रहे लेकिन मजबूत दावेदार हुड़ा के में से नजर आते हैं बलजीत कौशिक आनंद कौशिक के जो भाई हैं ब परफॉर्मेंस को लेकर भी तमाम सवाल उठते रहे हैं और शहर के बीचो बीच होने के सीट के बावजूद भी उस तरह की सुविधाएं नजर नहीं आती लेकिन महतपूर ये है कि विपल गोयल पूर कैबिनेट मंतरी 2019 में गच्चा खा चुके हैं टिकेट की रेस में क्य 2024 में वापसी कर पाएंगे और सब्प्राइज के तौर पर अजय गोड एक ऐसा नाम है जो जिलाद ध्यक्षे सहित तमाम पदों पर भाजपा में रहे हैं और पूर मुख्यमंतरी मनहोर लाल के भी खास हैं और उनके राजनितिक सचिव रहा करते थे तो मुख्यत यह तीन ह भी नाम बिलकुल हलके में नहीं लिया जा सकता बात फरिदावाद विधन सवा सीट की है तो दावेदारों में सिर्फ कॉंग्रेस और भाजपा के उमिदवारों के हमने करीब करीब पांच से छे नाम आपके सामने रखें क्योंकि सीट S.C. है यहां जे जे पी, बीस पी, I.N.LD. का जो भी कैंडिडेट होगा शायद अभी तक के हालात के हिसाब से इतना असरदार साबित ना हो। पिछली दो बार की जो इतिहास है भाजपा जीती है उससे पहले की सीट के तीसरी बार का जो बात की जाए तो वहां कॉंग्रेस ने तो इस तरह के रोचक जानकारि के साथ और ग्राउंड से अपडेट के साथ इन खबर हार याना पर हम दावेदार सीरीज लगातार आपको दिखाते रहेंगे।